हेलो बच्चों कैसे हो आप सब एक बार फिर से आप सब का स्वागत है मेरा दूरदर्शन मेरा विद्याले में आशा करता हूँ आपको जो ये घर पर विद्याले का अनुभव मिल रहा है आप उसे बहुत एंजॉय कर रहे होंगे और एंजॉयमेंट के साथ साथ आपकी पढ़ाई भी हो रही होगी आप सभी ने अपना कॉपी और कलम तो ले ही लिया होगा तो इस कक्षा में भी अगर आपके मन में आज के विशय से संबंधित कोई जिग्यासा एवं प्रशना आए तो नूट करते जाना है आज के एपिसोड में हम कक्षा नौ के गनित का पार्ट संख्या पध्धती के साथ शुरुवात करेंगे जिसके बाद हम सामाजिक विज्ञान में इतिहास के फ्रांसीसी क्रांती के बारे में जानेंगे उसके बाद हम लोग एक और मज़ेदार कहानी के बारे में पढ़ेंगे जिसका नाम है The Last Show और The Last Show के बाद एक कहानी देखेंगे जिसका शिर्सक है नेकी कर दर्या में डाल The Golden Rule इस कहानी के बाद हम कक्षा 10 के पढ़ाई के शुरुवात करेंगे जिसमें हम विज्ञान का पाठ रसाइनिक अभीक्रियाएं एवं समीकरन के बारे में कुछ पढ़ेंगे और अंतिम में कक्षा 10 के सामाजिक विज्ञान में बिहार के क्रिशी के बारे में पढ़ेंगे तो चलिए शुरू करते हैं आज के एपिसोड को नमस्कार दोस्तों आज हम कख्षानवी की गड़िक का पाठ संख्या पद्धती भाग एक पड़ने वाले हैं आज की इस वीडियो में हम पढ़ेंगे संख्या पद्धती का परिचे परिमें संख्या है और परिमें संख्या है संख्या पद्धिती के बारे में जानने से पहले हम सबसे पहले जानेंगे संख्या रेखा के बारे में संख्या रेखा एक ऐसी रेखा है जिस पर हम संख्या को निरूपित करते हैं जहां मध्य में शुन्य होता है जब आप शुन्य की दाई और जाएंगे तो आपको मिलेंगे धनात्मक संख्या जब आप शुन्य के बाई और जाएंगे तो आपको मिलेंगे प्रिनात्मक संख्या अब हम बढ़ते हैं संख्याओं का वर्गी करन के तरफ संख्या अनेक प्रकार्थी होती है इसलिए हमने उसे अलग-अलग वर्ग में विभाजत किया है सबसे पहले आते हैं प्राकृत संख्याई फिर पुन्न संख्याई फिर पुन्नाम फिर परिमे संख्याई और फिर अपरिमे संख्याई आईए जानते हैं प्राकृत संख्याओं के बारे, गरन संख्याओं को हम प्राकृत संख्याओं कहते हैं, एक से शुरू होकर अनन्द तक की सभी संख्याओं को हम प्राकृत संख्याओं कहते हैं, जैसे एक, दो, तीन, चार, पांच, इत्यादिक, प्राकृत संख्या के संख बात मिलकर पूर्ण संख्याओं का संग्रह बनाती है। शुन्य से शुरू होकर अनल्ब तक की सभी संख्याओं को हम पूर्ण संख्याओं कहते हैं। जैसे शुन्य एक, दो, ती, चार, पांच, इत्यादी ये सभी पूर्ण संख्याओं में आते हैं। पुर्ण संख्या की संग्रे को हम प्रती W से प्रकट करते हैं प्राकृत संख्याएं और पुर्ण संख्याएं के बारे में जाननी के बाद हम यह कह सकते हैं कि सभी प्राकृत संख्याएं पुर्ण संख्याएं होती हैं अब हम बढ़ते हैं पुर्णाउं की तरफ स्क्रीन पर आप जो संख्याएं देख रहे हैं वो सभी रिनात्मक संख्याएं हैं संख्या रेखा पर शुन्य जो ना धनात्मक ना रिनात्मक केवल को नाम है शुन्य की दाई और जो संख्या है उन्हें हम धनात्मक को नाम कहते हैं शुन्य की बाई और जो संख्याएं हैं उन्हें हम रिनात्मक पुर्णाम कहते हैं पुर्ण संख्याएं रिनात्मक संख्याओं के साथ मिलकर संख्याओं का एक संग्रे बनाती है जिसे हम पुर्णाम कहते हैं पुर्णाम को हम प्रती Z से प्रकट करते हैं अब हम बढ़ते हैं परिमे संख्याएं की तरफ, स्क्रीन पर आप जो संख्याएं देख रहे हैं, वो या तो फ्राक्रिक संख्याएं हैं, या पूर्ण संख्याएं या पूर्णांक हैं, पर कुछ संख्याएं ऐसी भी होती हैं, जैसे एक बटे तीन, पांच बटे छे, इत् करते हैं संख्या R को परिमेई संख्या कहा जाता है यदि इसे P बटे Q के रूप में लिखा जा सकता हो जहां P और Q को नांग है और Q 0 के पराबर नहीं है परिमेई संख्या के संग्रे को हम प्रती Q से प्रकट करते हैं आईए कुछ उदाहरन देखते हैं एक बटे दो, तीन बटे चार, घटा दो शोन्य शोन्य पाँच बटे दो शोन्य शोन्य छे, घटा बार बटे तेरा, घटा तीस, घटा पच्चिस इत्याधी आप सोच रहे होंगे कि घटा 30, घटा 25 ये तो कुण्डांक है फिर ये परिमे संख्या कैसे हुई? आए जानते हैं कैसे हमने एक संख्या ली घटा 25 घटा 25 को हम घटा 25 बटे 1 भी लिख सकते हैं जहां घटा 25 हमारा P होगा और 1 हमारा Q और आप देख सकते हैं कि Q हमारा 0 के बरावर नहीं है इससे हम यह कह सकते हैं कि सभी पुर्णा परिमे संख्या होती है चलिए अब हम 2 और 3 के बीच की 5 परिमे संख्याएं को ग्याद करते हैं आए संख्या रेखा पर देखते हैं कि 2 और 3 कहा है? यहां हैं 2 और 3 और आप देख सकते हैं कि 2 और 3 के बीच में अनिक संख्या हैं होंगी 2 और 3 की परिमेश संख्या को ग्याद करने के लिए हम 2 और 3 को जोडते हैं और फिर उसे 2 से भाग दे देते हैं यानि 2 जोड 3 बटे 2 जो की आएगा हमारा 5 बटे 2 जो हो जाएगा 2.5 जो संख्या रेखा पर यहां पर स्थित होगा इसी प्रक्रिया में हम 2 और 3 के बीच 4 और परिमेई संख्याएं ग्याद कर सकते हैं से 2 जोड 2.5 बटे 2 जोकी हो जाएगा हमारा 4.5 बटे 2 जोकी होगा 2.25 जोकी संख्या रेखा पर यहां होगा इसी प्रक्रिया में हम 2.5 और 3 को जोड़कर 2 से भाग दे देंगे जोकी आएगा हमारा 2.75 जोकी संख्या रेखा पर यहां होगा फिर हम 2 और 2.25 को जोड़कर 2 से भाग देने के बाद हमारी संख्या आएगी 2.125 जो की संख्या रेखा पर यहां होगी अब हम 2.75 और 3 को जोड़कर 2 से भाग देने के बाद एक परिमेई संख्या को ग्याद करेंगे जो की आएगा हमारा 2.875 जो की संख्या रेखा पर यहां होगा इससे हमने यह अनुभव कि कि किनी दो दी हुई परिमेह संख्याओं के बीच अपरिमिक रूप से अनेक परिमेह संख्याओं होती हैं अब हम बढ़ते हैं अपरिमेह संख्याओं की तरफ अपरिमेह संख्याओं की परिभाशा कुछ इस प्रकार है संख्या आर को अपरिमेह संख्या कहा जाता है यदि इ जहां P और Q पुर्णाम्क है और Q जीरो के बराबर नहीं है। आईए कुछ उदारन देखते हैं। वर्गमूल 2, वर्गमूल 3, वर्गमूल 15, पाई 0.1, एक एक और ये चलता जाएगा अनन्थ तक इत्यादी। अब हम संख्या रेखा पर वर्गमूल 2 का स्थान निर्धारन करेंगे। सबसे पहले हम एक संख्या रेखा बनाएंगे जिस पर हम एक संकोन प्रिबुज बनाएंगे जिसका आधार होगा एक मातरक और लंब होगी एक मातरक। हमने यहाँ शुन्य और एक को बिंदू O और बिंदू A लिया है जो की होंगे हमारे एक मात्रक अब हम बिंदू A पर एक लंब बनाएंगे जो की होगा हमारा एक मात्रक जिसे हमने बिंदू B लिया है अब हम बिंदू O और बिंदू B को जोड देंगे जिससे हमें मिल का एक संकोर्ण तुरिवुच तब हम पाइथागोरस प्रमयित वारा ओबी की लंबाई ज्मिल मद्रों कर सकते हैं जिस से हमारा ओ भी हो जाएगा व दो अभी आपने देखा कि ऑबी वरमोल्डों है अब हम एक परकार की सहायता से ओग केंदर और ओभी कुद रिज्यों मानकर एक चाह आप खीचेंगे जो की संख्या रेखा को काटता हो बिंदू D पर तब बिंदू D संख्या रेखा पर बर्गमुल दो के संगत होगा आज के इस वीडियो में हमने सीखा परिमेह संख्याएं और परिमेह संख्याएं हम हमारी अगली वीडियो में जानेंगे वास्तविक संख्याएं और उनके दश्मलाव प्रशार संख्या रेखा पर वास्तविक संख्याओं का निरूपन अन्यवाद नमस्ते दोस्तों आप सभी को पता है कि हम हर साल 15 अगस को स्वतंतरता दिवस के रूप में मराते हैं क्योंकि उस दिर हमारे भारत को स्वतंतरता मिली थी मगर इस स्वतंतरता को पाने के लिए कई सारे लोगों को कुर्बानिया देनी पड़ी है और कई सारी क्रांतियां चली है इसी तरह विश्व में लगभग सभी देशों में अलग-अलग समय में क्रांती हुई है स्वतन्तता के लिए कभी विदेशी मुल्ख से तो कभी अपने ही ताना शाही राजाओं से आपके इतिहास के पहले पार्ट में भी एक ऐसी ही क्रांती की बात हुई है यह है प्रांस की क्रांती प्रांसिसी क्रांती प्रांसिसी क्रांती शुरू हुई थी आज से करीब 230 साल पहले यानि 1789 में 14 चुलाई को जब पूला फ्रांस आतंग के वातावरन में घिरा हुआ था समराट ने सेना को शेहर में घुशने का आदेश दे दिया अपका ये भी आई ये सेना को नागरिकों पर गोली चलाने का आदेश प्रांप्त है अब इन हालात में प्रांस की जनता ने भी 7000 लोगों की एक विशाल जन सेना का निर्मान किया इस घटना को देखते हुए इतिहास कारोण ने इसे और इससे जुड़ी सभी घटनाओं को फ्रांसिसी क्रांप्ती का नाम दिया लेकिन ये हालात हुए कैसे ये जनना भी जरूरी है तो चलिए देखते हैं क्रांप्ती से 15 साल पहले यानी 1774 में जब लुईस सोला बूर्वो राजवंच का नाम पर जरा ध्यान देचेगा लुईस सोला राजवंच की राजगर्दी पर आसीन हुए तब उन्होंने पाया कि राजगोश खाली पड़ा है अब ये तो भूना ही था युद्ध और शानों शौकत में फ्रांच के विप्त जो है वो गरबड़ा गया था इस सब के बावजूद फ्रांच ने अमेरिका के 13 उपनिविशों को बिडेंग से आजाद होने में सहायता करे और इस कारण 10 अरब लिवरे लिवरे यानि उस सबै के फ्रांच के पैसे तो 10 अरब लिवरे से भी अधिक का कर्ज जोग गया और 2 अरब लिवरे का कर्ज पहले से ही था अब कर्ज लिया है तो चुकाना भी पड़ेगा तो फ्रांची सी सरकार अपने बज़र का बहुत बड़ा हिस्सा कर्ज चुकाने में खदम कर देती थी और अपने सामाने खर्चों के लिए सरकार ने करो में विर्धि कर दी लेकिन ये कदम भी ना काफी रहा ऐसा हुआ क्यों? क्योंकि इस दोरान फ्रांसीसी समाज तीन स्टेट में बढ़ा था और उसमें से सिर्फ एक ही स्टेट को कर अदा करना होता था अब सवाल ये उठता है स्टेट है क्या? क्रांती से पहले इस्टेट फ्रांचिसी समाज में सत्ता और सामाजिक हैसियत को अभिव्यक्त करती थी पहले इस्टेट में थे पादरी वर्ग, दूसरे इस्टेट में कुलीन वर्ग और तीसरे इस्टेट में आते थे जनसाधारण यानि किसान, वकील, करुमचारी, नौकर, इत्यादी पूरी आबादी में 90 प्रतिशत किसान थे लेकिन लगबग 60 प्रतिशत भूमी कुलीन, चर्च और तीसरे स्टेट के अमीरों के पास थी इससे भी ज्यादा खराब बाद ये थी कि प्रतम दो स्टेट के लोगों को राज्य को दिये जाने वाले करों से छूट थी कुलीनवर को कुछ अन्निसामंती मिशिशादिकार भी थे जिसकी वज़े से व्य किसानों से सामंती कर भी लेते थे और तो और किसानों को अपने स्वामी के घर की सेवा भी करनी थी खेतों में काम भी और फिर स्टेनी सेवाईं देना और सडकों के निर्मार में भी सहयोग देना होता था बात यहीं पर खत्म नहीं हुई चर्च भी किसानों से करों का एक हिस्ता ताइत के रूप में वसूलती थी तीसरे स्टेट के सभी लोगों को सरकार को जो कर चुकाना होता था उसमें भी दो प्रकाल के कर दिये एक प्रत्यक्ष और दूसरा अप्रत्यक्षकर इन करों में टाइल जो था वो प्रत्यक्षकर था और अव प्रत्यक्षकर में नमक और तंबाकों जैसे रोज मर्रा की चीजों पर लगा कर आथा था इस प्रकार देखा जाए तो राज्य के वित्य कामकाज का सारा बोज करो के माध्यम से तीसरे स्टेट की जंता वहिन करती थी और सिर्फ यही वज़ा नहीं थी आम जंता में करोड की प्रांस की जंसंख्या 1715 में 2.3 करोड थी वह 1789 में बढ़कर 2.8 करोड हो गई थी और जितना अनाज का उत्पादन हो रहा था उससे जादा बढ़ने लगी थी अनाज की खपत इसी कारण महंगाई भी जोरों से बढ़ने लगी लेकिन मज़दूरों की मज़दूरी उनके मालिक तै करते थी तो महंगाई दर्तों बढ़ रही थी लेकिन मज़दूरी नहीं और यही कारण था कि अमीर और अमीर होते गए और गरीब और गरीब होता गया बढ़ते कर और खराप परिस्थितियों से परिशान लोगों ने विद्रोह करना शुरू कर दिया लेकिन उनके पास सामाजिक और आथिक व्यविस्ता में बुनियादी बदलाव लाने के लिए साधन उपलब नहीं थे तो यह जिम्मेदारी उठाई तीसरे स्टेट के पढ़े लिखे समरित और शिक्षित वर्ग ने जो नए विचारों से वाकिर थे इन्ही सब परिसितियों में एक नए वर्ग का जन्म हुआ मध्य वर्ग इस वर्ग ने उनी और रेश्मी कपड़ों के उत्पादन के वर्ग पर संपत्ति हासर करे क्योंकि या तो इनका निर्यात होता था या फिर ये समाज के समरित लोग उसे खरीद देते थे इसी के साथ क्योंकि वे बढ़े लिके थे तो वे प्रशाशनिक सेवा और वकील जैसे बेशे में भी आ सके बढ़ते ग्यान के साथ उन्हें ये महसूस हुआ कि समाज के किसी भी वर्ग के पास जन्म के आधार पर कोई विशेशादिकार नहीं मिलने चाहिए और किसी विव्यक्ति की सामाजिक हैसियत का आधार उसकी योक्यता ही हूनी चाहिए इसी प्रकार लोगों में बढ़ती जागरुपता और विद्रोह की भावना ने किस प्रकार लुई सोला को उनकी सभी शर्ते मानने के लिए विवश कर दिया वो जानेंगे अगली विडियो में आशा करती हूँ आज का पार्ट आपको समझ आया होगा धन्यवाद हेलो दोस्तों ये है आपके ग्रहास का तीसरा बाट इसका नाम है फ्रांच की क्रांदी और ये है इस पार्ट के पहले भाव का डेली टेस्ट आपका पहला प्रश्ण है 1774 में फ्रांच की गद्धी किस राजा ने संभाली बोडी चौदा जोर्ज त्रित्या नेरी सोदा या दुनी सोदा आपका अगला प्रश्ण है फ्रांची सी क्रांदी किस साल में शुरू ग्योड़ी आपका अगला प्रश्ण है फ्रांच में दुतिये इस्टेट कौन सी थी पादरी जंसाल हावें कुलींबर्ग या किसान आपका अगला प्रश्ण है फ्रांस ने किश देश के इतने देशों को आजादी दिलाई इंग्लाइंड इपनी अमेरिका या इंडिया आपका आखरी प्रश्ण है किसान जो कर भूमी पर चुकाते थे उसे क्या कहते हैं तिथे प्रेले स्टांप कर या इन्हीं ऐसे कोई नहीं चलिए दोस्तों इंप्रश्णों के सही उटर देखते हैं धन्य बाद क्रोना डर नहीं एहतियात बरते ग्रामिन भाईयों और बहनों टीवी मोबाईल समाचार पत्रों के माध्धम से आप इस महामारी कोरोना के बारे में जान गए होंगे यह आप जानते हैं कि साफधानी इलाज से बेहतर है आप भी उसुक होंगे यह जानने के लिए कि अभी के इस्थिति में अपने गाउं में कोरोना नामक इस महामारी को फैलने से रोकने के लिए क्या करें तो आप ये कारिये अवश्य करें भीर भार से बचें अधिक्तर समय अपने घर में अपने परिवार के सदस्यों के साथ बिताएं अगर नहायत ही जरूरी हो तो कम से कम सदस्य घर से बाहर निकले बाहर से लोटे तो हात साबुद से अच्छी तरह होएं अगर पहले से तै नहीं है तो उसे अस्थागित कर दें अगर तै है तो बहुत बड़ा आयोजन ना करें समारों में उपस्तिते लोग एक दूसरे के बीच कम से कम एक मीटर की दूरी बना कर रखें ताकि संक्रमण ना फैल पाएं यदि बहुत आवश्यक ना हो तो धार्मिक सामाजिक और सांस्कृतिक करक्रमों को अस्थागित कर दें क्योंकि ऐसे आयोजनों में अधिक लोग इकठा हो जाते हैं और संक्रमण का खत्रा बढ़ जाता है थोड़ा साहतियात थोड़ी सी साबधानी से इस महामारी को फैले से रोके राज्यस्वास समिती बिहार द्व सबसे अच्छी कहानी वो होती है जिसमें किसी दूसरी को एक और चांस मिलता है लोग समझ क्यों नहीं रहे है कि प्लास्टिक को यूँ जलानी से प्रदूशन हो रहा है ये बेकार खात की वज़ह से हो रहा है ये और्गानिक फार्मिंग ना करने का नतीजा है मौसम से भला कौन जीत पाया है मैं भी पत्रकार हूँ ऐसे हार नहीं मानूँगी समस्या को जड़ से मिटाने के लिए रीसर्च करूँगी नोट्स बनाऊँगी तुम्हारे बता तूट चुके है समीरा वो लोगों से हार गए है बिट्टा मैं उन्हें हारने नहीं दूंकी ये हम सब की लड़ाई है लेकिन गाहँवालों को और्गानिक फार्मिंग के लिए मनाएगा कौन भूली भूआ क्यों नहीं उन्की हेल्प लेने में क्या पुराय है आक्टिंग के दुन्या ने मुझे बर्बाद कर दिया था मैं दुबारा उस दुनिया में नहीं लौट सकती हूँ बूआ आपको अपने भाई के लिए एक बार फिर से आक्टिंग की दुन्या में लौटना होगा अगर प्रॉब्लम इतनी गंभीर है तो मैं अपने भाई के लिए किसी भी हद तक जा सकती हूँ लेकिन ये मेरा लास्ट शो होगा सकता सकते हूँ कंपनियों के जैविक पदार्थ बिक रहे है उनकी सूची बनाईए और देखिये उनकी क्या कीमत है अपनी टीम के साथ ये तै करें कि आगे और शोद की जरूरत है या आपके पास सारी जानकारी है क्रिशी केंद्र की ओर बढ़िये और आगे जानकारी एकठा करें फिर प्लान पे काम चालू करिये पाँचवादन बिजनिस प्लान बनाना साथ मिलकर बिजनिस प्लान बनाईए और अपने टीचर को दीजिए फिर दूसरी कहानी चुने उन्हें देखे पढ़े और उन पर आक्शिन ले क्योंकि जवान उद्यमी कभी नहीं रुकते चलिए एक और कहानी पढ़ते हैं जिसका नाम है नेकी कर दरिया में डाल गंगा को मेला करने में प्लास्टिक की एहम भूमेका है हमें कुछ करना होगा हर कोशिश के पीछे एक प्लान होता है किसी को तो शुरुवात करनी होगा पाइपलाइन बिचाने के लिए इस पेड़ को काटना पड़ेगा ये महस पेड नहीं है हमारे शहर की सासे है इसे बचाना होगा लेकिन क्या करे वाँ बहुत सुन्दर लड़कियोंने कर दिखाया पेड पर मधुबनी पेंटिंग कम्माल कर दिया कौन है ये गुमनाम कलाकार शायद वो मधुबनी सर्फ पेंटिंग नहीं है बलकि एक अभियान है जिससे दुनिया बदली जा सकती है हमें सभी लोगों को साथ जोड़ना होगा और प्लास्टिक का क्या करे उसे रीसाइकल करके दोबारा इस्तमाल लायक बनाना होगा लेकिन ये सब अकेले नहीं होगा और लोगों की जरूरत पड़ेगी बनना चाहते हो बदलाओ की सबसे बड़ी कम्पनी जो महिलाओ को इंडिपेंडन बनाएगी अब इको पैगेजिंग की है तो अपने आइडिया को दुनिया के सामने रखना होगा कई बार जीतना जरूरी नहीं होता इंपक्ट जरूरी होता है उसकी प्रभाव जरूरी होते हैं इसी को इनोवेशन या रचनात्मक्ता कहते हैं हमने कोशिश की है और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है आप क्या सोच रहे हैं? आईए और जुडिये हमारे साथ प्रकृति का यही तो गोल्डन रूल है नेकी कर दर्या में डाल पांच दिन का प्रोजेक्ट है आप इसे चार-चार के ग्रूप में जाकर पूरा करेंगे पहला दिन शेत्रय में जाकर शोज़्द कीजिए आप अपने आसपास के दुकानदारों से मिले और पूछे कि वो उनके उत्पादों की किस तरह पैकेजिंग करते हैं और क्यूं ये भी पूछे कि ज्यादातर उत्पाद प्लास्टिक में लिपते हुए ही क्यूं आते हैं यदि पैकेजिंग प्लास्टिक की है तो वे उसे नश्ट कैसे करते हैं इस काम के लिए लगने वाली पूंजी, इसके विकल्प, उनके प्रतियोगी, आदी सब के वारे में विस्तार से पूछे हर छोटी और बड़ी जानकारी का विडियो बनाईए और तस्वीरे ले दूसरा दिल, शेत्र में जाकर शोट करने का दूसरा चरण, पडोसी परिवारों के पास जाएं, उनसे पूछे कि वो महिने में कितनी चीजे खरीबते हैं, उनमें से कितनी चीजे प्लास्टिक की पैकेजिंग में आती हैं, और यदि उन्हें ये चीजे परियावरन संड्रक चीजो की बनी हुई जैसे जूट की पैकेजिंग में मिले, तो क्या वो इसके लिए अधिक कीमत देंगे? तीसरा दन बाजार में जाकर शोद उन दुकानों में जाईए जहां पर्यावरन सन रक्षक पैकेजिंग में उतपाद बिखते हो ये कौन से उतपाद है और उनकी कीमत क्या है इसकी एक सूची बनाईए अब उन दुकानों में जाईए जहां प्लास्टिक के पैकेजिंग में उतपाद बिखते हैं उन उतपादों की सूची बनाईए और कीमत भी लिखे अब पर्यावरन सन रक्षक टिकाव पैकेजिंग बनाने वाली अपने एक शेतर की कम्पनियों से मिले और उनसे इसकी पूरी प्रक्रिया जानिए चौथा दिन अपने दल के साथ बैठक कीजिए अब एक साथ मिलकर पता लगाईए कि कच्रे का आखिर होता क्या है इसे कबाड़ वाले उठाते है क्या इसके लिए कोई कम्पनिया है ये रिसाइकल होता है या नहीं क्या इस कच्रे को जलाया जा रहा है हर जानकारी के नोट्स और तस्वीरे लो इस आधार पर अपनी पैकेजिन का प्रोटोटाइप बनाए और इसका लोगों पर परिक्षन भी करे पाँच्वादर अब जब आपके पास सारी जानकारी आ चुकी है तो एक दल के तौर पर अपनी व्यवसाई योजना बनाकर उसे अपनी शिक्षिका को मुल्यानकन के लिए दे इसके बाद आप एक और गेटर प्लान कहानी देखे फिर उसकी शोध योजना पर कार्यवाही भी करे क्योंकि दुनिया प्लास्टिक की पाकेजिंग के बहतरीन विकल्प का बेसभरी से इंतजार करे ही है अरे भाई राजू जा अरे सुने की कल चाचा कुछ बता रहे थे का बोल रहे थे हां चाचा कल बहुत बढ़िया बात बता रहे थे कह रहे थे कि हम लोगों को अपने बच्चा लोग के पढ़ाई लिखाई पर ध्यान देना चाहिए सिर्फ स्कूल भेजने से कुछ नहीं होता बात तो ठीक है लेकिन हम लोगी करेंगे कैसे हम लोगों तो परना लिखना भी नहीं आता है हम भी यहीं सोच रहे थे अरे उधेखो मास्टर साइब सही टाइम पर आगे चलो उनहीं से पूछ लेते हैं मास्टर शाइब परनाम परनाम मास्टर साइब आपसे एक बात का जानकारी लेना था आप हम लोग तो ठारे कम पढ़े लिखे लेकिन हम लोग का बच्चा लोग इसकूल में जा कि क्या कर जी जी चलिए जी चलिए चलिए ज़ो चलिए हाँ अचे हाँ मुठा लेते हैं आईए ये देखिए ये है क्लास तीन का अधिकम पर्थिफल पोस्टर इसका मतलब है यदी आपका बच्चा वर्गे तीन में पढ़ता है तो उसे इस पोस्टर में जो लिखी गई सारी चीज़ें उसे जानकारी होनी चाहिए ये क्या है लक्षी और ये क्या है यानि के तीसरी कच्चा समाप्थ होते होते आपका बच्चा पसू, पक्षी, फूल, पत्ती आधी के बारे में सीख जाएगा हर कलास और हर विशाय के लिए अधिगम पर्थिफल पोस्टर बनाए गए हैं आईए कुछ दूसरे तरीके जानते हैं जी से ये देखिए, ये है हमारे बच्चों की कौपिया और ये है सही का निसान, इसका मतलब है कि इस प्रस्ण का उत्तर आपके बच्चे ने बिल्कुल सही दिया है, जितना जादा होंगे ये निसान, उतना बढ़ियां सिखा है आपका बच्चा, और ये क्या है? गलत का निसान हाँ, ये है गलत का निसान और इसका मतलब है आपके बच्चे ने इस प्रस्ण में कुछ गलती की होगी और ये निसान जितना जादा होगा आपको अपने बच्चे पे उतना ही ध्यान देने की ज़ुरत है लेकिन पूरे साल में हमारा बच्चा क्या क्या सीखा ये कैसे जानेंगे बिल्कुल जानेंगे उसके ले भी हमारे पाद कुछ साधन है उनमें से एक है परगती पत्रक इसके माध्याम से आप घर बेठे जान सकेंगे कि आपका बच्चा पूरे साल में क्या कुछ सीखा देख स्टार का मतलब है बच्चा सीख रहा है और एक स्टार का मतलब मतलब अभी सीखने की आवर्शक्ता है जी हाँ इतो बहुत असान है अब तो हम जैसे बिना पढ़े लिखे लोग भी अपने बच्चों की कोपी आसानी से जाज कर पाएंगे बिल्कुल जानक पाएंगे मनुज हाँ मास्टा साइब आपने तो बिल्कुल सही बात बताई थी तो ठीक है चलते हैं आज वो आपने हमको बताया है वो हम सबको बताएंगे आप क्या करेंगे आईए हम मिलकर अपने बच्चों के भविश्य को एक नई उडान दे आज हम पूछेंगे तो कल ये सिखेंगे नमस्कार दोस्तूं आज हम रसायनिक अभिक्रियाएं एवं समिकरन का दूसरा भाग करेंगे तो चलिए जानते हैं कि इस वीडियो में हम क्या क्या जानने वाले हैं सबसे पहले हम बात करेंगे कि आखिर दसायनिक समिकरन को लिखते कैसे हैं उसके बाद हम बात करेंगे कि इन्हें संतुलित किस तरीके से किया जाएगा और इन्हें संतुलित करने का महत्व क्या है तो चलिए शुरू करते हैं ये जानते हुए कि आखिर रसायनिक समिकरन को लिखा किस तरीके से जाता है किसी रसायनिक अभिक्रिया के प्रतिकात्मक निरूपन को रसायनिक समिकरन कहते है इसके लिए जैसा कि हम जानते हैं कि हर तत्व का अपना एक प्रतीक होता है जैसे कि आक्सीजन के लिए हम O का इस्तिमाल करते हैं सोडियम के लिए हम NA का इस्तिमाल करते हैं और लीथियम के लिए हम LI का इस्तिमाल करते हैं तो रसायनिक समयकरन लिखते समय हम इनी प्रतीकों का इस्तिमाल करते हैं ताकि रसायनिक समयकरन को शंशेप बनाया जा सके इस से पहले कि रसायनिक समयकरन लिखने का हम कोई उधारन देखें कुछ नियम है उनके बारे में जान लेते हैं हम जितने भी अभिकारक होते हैं उन्हें बाई तरफ में लिखते हैं और जितने भी उत्पाद होते हैं उन्हें दाई तरफ लिखते हैं अगर अभिकारक या उत्पाद एक से जादा है तो उनके बीच में अंतर स्पष्ट करने के लिए हम उनके बीच में एक प्लस का चिन्ह लगाते हैं अब हम एक तीर का शिरा लगाते हैं जो हमें ये बताता है कि उत्पाद की दिशा क्या है और अभिक्रिया किस दिशा में हो रही है जैसे कि आप देख सकते हैं अभिकारक प्लस अभिकारक हमें बता रहा है कि ये दोनों मिलके एक उत्पाद बना रहे हैं यहां पर दो उत्पाद हैं इसलिए बीच में एक प्लस का चिन लगाया गया है चलिए अब एक उधारन देखते हैं जिससे हमें समय करन लिखने में आसानी होगी बात करते हैं ऑक्सीजन तथा हाइड्रोजन से जल के निर्मान की यहां पर हाइड्रोजन के लिए हम H2 का इस्तेमाल करेंगे हाइड्रोजन का प्रतीक होता है H और क्योंकि हाइड्रोजन गैस में हाइड्रोजन के दो अनू होते हैं इसलिए नीचे दो लगाया गया है इसके साथ oxygen जब अभिक्रिया करता है oxygen gas में भी oxygen के दो अनू होते हैं तो हमें एक उत्पाद मिलता है जिसे हम जल कहते हैं जल का रस्थाइनिक सूत्र होता है H2O यहाँ पर H2 और O2 जो हैं यह दोनों अभिकारक हैं दोनों की बीच में अंतर स्पष्ट करने के लिए हमने एक प्लस का चिन लगाया है फिर जो तीर का सिरा है वो हमें उत्पाद की दिशा बता रहा है जहाँ पर H2O जो है वो हमारा उत्पाद है अब आप समझ गए होंगे कि रसायनिक समिकरन को किस तरीके से लिखा जाता है अब हम संतुलन की बात करेंगे जरा उसी समिकरन को दुबारा देखते हैं यहाँ पर अगर आप तीर के निशान की दोनों और के जो तत्वों के परमानु की संख्या है उन्हें गिनेंगे और तुलना करेंगे तो आप पाएंगे कि वो बराबर नहीं है चलिए गिन के देखते हैं यहाँ पर एक सारनी दी गई है जहाँ पर दाई तरफ और बाई तरफ अनों की संख्या दी गई है यहां पर आप देखेंगे कि बाई तरफ hydrogen के दो अनू है और oxygen के दो अनू है पर दाई तरफ की बात करें तो hydrogen के तो दो अनू है पर oxygen का सिर्फ एक अनू है तो हम देख सकते हैं कि ये जो समिकरन है वो संतुलित नहीं है ऐसे समिकरन जो संतुलित नहीं होते उन्हें कहा जाता है कंकाली समिकरन तो अब सवाल यह आता है कि संतुलित नहीं है तो दिक्कत क्या है आखिर हमें रसाइनिक समिकरन को संतुलित करने की जरूरत के उपरती है इसका जो उत्तर है वो है द्रव्यमान संग्रक्षन का नियम ये कैसे द्रव्यमान संग्रक्षन के नियम के अनुसार किसी भी रसाइनिक अभिक्रिया में द्रव्यमान का ना तो निर्मान हो सकता है और ना ही विनाश अब अगर इस समिकरन को दुबारा देखें तो आप देख सकते हैं कि जो अभिकारक हैं उनमें एक ऑक्सिजन का अनू जादा है और जो उत्पाद है उसमें ऑक्सिजन का एक अनू कम है तो यहां पर अगर ये समिकरन सही होता तो इसके अनुस्दार आक्सीजन के एक अनुका विनाश हो गया है परन्तु द्रव्यमान का संग्रक्षन का नियम कहता है कि अनुका विनाश नहीं हो सकता इसका मतलब जो हमारा ये समिकरन है वो गलत हो जाता है तो एक बात तो साफ है अगर हम चाहते हैं कि हमारा समिकरन सही हो तो उत्पाद के तत्वों का कुल्द्रव्यमान बराबर होना चाहिए अभिकारक के तत्वों के कुल्द्रव्यमान के अगर ऐसा नहीं होता तो हमारा समिकरन संतुलित नहीं होगा और वो गलत होगा तो अब आप समझ सकते हैं कि समिकरन को संतुलित करना क्यों महत्पूर्ण हो जाता है तो चलिए जानते हैं कि आखिर इन्हें संतुलित किया कैसे जाएगा उधारन में वही समिकरन लेते हैं हाइड्रोजेन जब ऑक्सीजन के साथ अभिक्रिया करता है तो जल प्रदान करता है अब आप सोच रहे होंगे कि समिकरन को बराबर करना है तो H2O की जगह H2O2 लगा देते हैं समिकरन बराबर हो जाएगा परन्तु हम ऐसा नहीं कर सकते क्यूंकि जो तत्व है उनके रसायनिक सूत्रों को नहीं बदला जा सकता तो आखिर अब बराबर किया कैसे जाएगा हम तत्वों के रसायनिक सूत्रों को संख्याओं से गुना करके इन्हें बराबर करने का प्रयास करेंगे चलिए देखते हैं कि ये किस तरीके से होगा सबसे पहले हम दाई और बाई और के तत्वों की गन्ना करेंगे यहाँ पर अगर आप ध्यान दे तो बाई तरफ हाइडोजन के दो अनू है और ऑक्सीजन के दो अनू है वहीं दाई तरफ हाइडोजन के दो अनू है और ऑक्सीजन का एक अनू है तो अगर दाई तरफ के समीकरन को हम दो से गुना कर दें तो ऑक्सीजन के अनू बराबर हो जाएंगे तो हम ऐसा ही करेंगे हम जो दाई तरफ समीकरन लिखा है उसे दो से गुना करेंगे O का 2 हो जाएगा परन्तु जो hydrogen पहले से 2 है अब वो 4 हो जाएंगे तो अब oxygen तो बराबर हो चुका है परन्तु hydrogen बराबर नहीं है तो यहाँ पर अगर हम देखें तो बाई तरफ hydrogen के 2 अनू है और दाई तरफ 4 तो बाई तरफ के समिकरन में हाइडोजन को दो से गुना करने पे समिकरन बराबर होता हुआ दिखता है तो हम ऐसा ही करेंगे हम बाई तरफ में जो हाइडोजन है उसको दो से गुना करेंगे इसते क्या होगा कि बाई तरफ हाइडोजन के चारणू हो जाएंगे अब आप देखें तो समीकरन बराबर हो चुका है क्योंकि समीकरन की तीर के निशान के दोनों तरफ तत्वों के परमानूओं की संख्या बराबर है और जो हमारा संतुलित समीकरन है वो कुछ इस प्रकार का दिखाई देगा 2H2 प्लस O2 जिससे हमें मिलता है 2H2O चलिए एक बार देख लेते हैं कि इस वीडियो में हमने क्या क्या सीखा सबसे पहले हमने रसाइनिक समीकरन लिखना सीखा और फिर हमने जाना की रसाइनिक समीकरन को संतुलित किस तरीके से किया जाता है और इसका महत्व क्या है चलिए आप जान लेते हैं कि अगली वीडियो में हम क्या जानेंगे अगली वीडियो में हम बात करेंगे संतुलन की कि रसाइनिक समेकरन को संतुलन किस तरीके से किया जाता है और रसाइनिक अभिक्रियाओं के प्रकार की बात करेंगे धैन्यवाद नमस्कार दोस्तो आज हम एक और नए अज्जाय पढ़ने वाले हैं अज्जाय का नाम है कृषी आज हम इस अज्जाय का पहला भाग पढ़ेंगे इस अज्जाय को पढ़ने से पहले देख लेते हैं आज हम क्या क्या पढ़ने वाले हैं आज के इस अध्याय में हम भारती किर्षी के बारे में जानते हुए भारत में किर्षी का महत्व, भारत में किर्षी भूमी उप्योग, शुश्क भूमी किर्षी की विश्यस्ताएं और गरीबों के उत्थान की योजनाएं इत्यादे बिंदों पर चर्चा करेंगे, तो चलि प्रियाप्त ताप्पान के कारण फसलों के लिए लंबा वर्धन काल मिल जाता है इसके अलावा हिमालयों से निकलने वाली सत्वाहिनी निजियों में ग्लेश्यों के पिघं़ने की वज़ए से वर्स भर जल रहता है अर्थात इन नदियों को सदा नीरा नदियां भी कहा जा मुठा उपहार है दोस्तो मौन्सुल के सभाव के कारण किर्शी निधरन में वर्षा का बहुत महत्व है अधिकांज भागों में तीन से चार मेहने तक ही बारिस होती है और वह भी असमान और अनियमित इस कारण अधिकांज चेत्रों में एक ही फसल होगाई जाती है मात्र 15 पर चेत्रों में ही साल में दो से अधिक फसल होगाई जाती है और ये ऐसे चेत्र होते हैं जहां पर सिचाई की सुष्धा होती है इस प्रकार भारत के अधिकांज चेत्रों में सुष्क खेती का प्रचल अधे भारत में किशी के मेहत्यों को समझते हैं कृशी भारत के आर्थिक जीवन का प्राण है भारत में लगबग दो तिहाई-ई-डोगों की जीविका कृशी पर ही आधरित है यहां की विशालदन संक्या के लिए भोजवर्न क्रिशी से ही प्ताप्त होता है कच्च हमान के लिए वह दो गजूरत होती है। जैसे कापाज गनन जूट इत्यादी इसके अलावा किरशीका आंतर्जिक्क व्यापार में बहुत बड़ी भुमी का है। दाश्टी आए में कृष्षी का महत्वपून योगदान है, तेज की 24 प्रतिशत आई कृष्षी से ही प्राप्त होती है, चलिए दोस्तो अब बात करते हैं भारत में कृष्षी भूमी उप्योग की, दोस्तो कृष्षी पर आस्तित लोगों के लिए भूमी अच्यनत ही महत् संबंद रेकने को मिलता है, अर्थात जो भूमी हीन हैं वही अधिकान गरीब हैं, दोस्तो फसलों के उत्पादन में भूमी की गुर्मत्ता का भी व्यापक महत्व है, जबकि अन्य आर्थिक किरिया कलाप जैसे उज्द्यूग, परिवहन और आवाद, इनके लिए भूमी का सामाजिक महत्व है, इससे सामाजिक प्रतिष्था भी बढ़ती है, कर्ज के लिए इसे गीरवी भी रखा जा सकता है, इसके अलावा भूमी हीन इन सब लावों से बंचित रह जाते हैं, दोस्तो कृषियों की भूमी में चार तरह की भूमी सम्मिलित की जाती है, पहला ह शुद्ध बोया गया चेत्र, चालू परती भूमी, अन्य परती और किर्शी योगियत व्यर्थ भूमी, जन संक्या के बढ़ने से किर्शी योगी भूमी पर काफी दवाव बढ़ गया है, और इसका गैर किर्शी कारियों में लगा उपयोग बढ़ता जा रहा है, ऐसी पर शुद्ध गहनता किर्शी का मतलब है, जब हम एक वर्ष में एक ही भूमी पर एक से अधिक फस्नों को उगा कर कुल उत्पादन में व्रधी करते हैं, तो उसे शुद्ध गहनता कहते हैं दोस्तो हमें यह भी जान लेना चाहिए कि 75 cm से कम वर्षा वाले छेत्रों में होने वाले क्रिशी को शुष्क भूमी क्रिशी कहते हैं, तथा 75 cm से अधिक वर्षा वाले छेत्रों में होने वाले क्रिशी को आदर भूमी क्रिशी कहते हैं, तो चलिए शुष्क भूमी जिस्ताओं को समझते हैं दोस्तों शुष्कता के कारण यहां की मिट्टी में हुमस की मात्रा बहुत कम होती है मिट्टी की उपरी परत का वायू द्वारा कटाव होता रहता है इस प्रकार की भूमी पर अधिकांस्तहर गरीब किसान खेती करते हैं यहां पर वर्षा जल को सं शुष्क समय में उसका उफ्योग किया जा सके जैसा कि हम जानते हैं गरीब किसान और शुष्क भूमी किर्शी दोनों ही एक दूसरे से जूड़े हुए हैं इसलिए गरीब किसानों के उत्थान के लिए सरकार ने कई योजनाये बनाई हैं सरकार ने गरामीड किसानों के लिए समन्वित गरामीड विकास कारिक्रम, सुका प्रमानचेत्र विकास कारिक्रम, रोजगार के बदले अनाज कारिक्रम तथा नर्यगा आधी कारिक्रमों को चलाया है किसी की नई तक्निकों और उत्तम किस्म के बीजों की विवस्ता की जा रही है खुशुपालन और मुर्गी पालन को भी किसी सायक कारियों के रूप में विक्सित किया जा रहा है कुटीर एवं लगू उद्योगों को भी विक्सित किया जा रहा है चले दोस्तों देखते हैं आज की इस वीडियो में हमने क्या क्या सीखा आज हमने भारत में क्रिशी का महत्व, भारत में क्रिशी भूमी उप्योग, सुश्कु भूमी क्रिशी की विशिष्टाएं और गरीबों के उत्थान की योज़दाएं इत्यारी बिंदों पर चर्चा की अगली वीडियो में हम इसी अज्ञाय का अगला भाग पढ़ेंगे अगली वीडियो में हम क्रिशी के प्रकार, फसल प्रारूप और भारत की मुख्य फसलों के बारे में चर्चा करने वाले हैं तो बच्चो आशा करते हैं, आपको यह वीडियो बहुत पसंद आई होगी, मिलते हैं अगली वीडियो में धन्यवाद क्रिशी, पहला प्रश्ण है, भारत में कितनी भूमी में साल में दो से अधिक फसलों गाई जाती है हिमाले से निकलने वाली नदियों को क्या कहा जाता है, दोला नीरा, सदा नीरा, उप्रोक्त दोनों, दोनों में से कोई नहीं 75% सेंटीमीटर से कम वर्षा वाले छेत्रों में होने वाली क्रिशी को क्या कहते हैं शुष्कु भूमी, आदर भूमी, उप्रोक्त दोनों, दोनों में से कोई नहीं शुष्कु भूमी क्रिशी की विशेस्ताएं कौन-कौन सी हैं इस प्रकार की मिट्टी में ह्युमस की मातरा कम होती है मिट्टी की उपरी परत का वायुद्वारा कटाव होता है इस भूमी में अधिकांस गरीब की सानखेती करते हैं उप्रोक्त सभी क्रिशी योगी भूमी में किसे थमलित नहीं किया जाता है शुद्ध बोया गया छेत्र, चालू परती भूमी, विशी योग्य व्यर्थ भूमी, इन मैंसे कोई नहीं बच्चों इनके सही उस्तर हैं कोरोना वायरेस जैसी महामारी से बचाओ के लिए देश भर में लॉकडाउन है बच्चों को सुरक्षित रखने के लिए विद्ध्याले बंद किये गए हैं इस परिस्थिती में आपका मोबाईल ही आपका विद्ध्याले बन सकता है जी हाँ, बिहार सरकार के शिक्षा विभाग ने युनिसेफ और इकोवेशन के साथ मिलकर उन्नयन एप मेरा मोबाईल मेरा विद्ध्याले की शुरुआत की है इस एप पर आप कक्षा 6 से 12 तक के पार्टिक्रम को पढ़ सकते हैं सिर्फ पढ़ ही नहीं सकते, बलकि आपको पढ़ते समय अगर किसी भी तरह की कोई परिशानी आती है या फिर मन में कोई सवाल आता है, तो इस एप पर आप अपने सवाल भी पूछ सकते हैं जिसका जबाब उस विशे के विशेशक द्वारा दिया जाएगा तो प्ले स्टोर से अभी डाउनलोड करें उन्नयन एप, मेरा मोबाइल, मेरा विद्याले और अपने मोबाइल से ही अपने विद्याले का अनुभाव पाएं वो भी बिलकुल निशुलक घर पर रहें, सुरक्षित रहें, स्वस्त रहें, पढ़ते रहें आगे बढ़ते रहें क्योंकि चाहे कोई भी स्थिती हो शिक्षा हर बच्चे का अधिकार है बिहार शिक्षा परियोजना की एक पहल आशा करता हूं कि आज के एपिसोड बे आपको जो भी बातें बताई गई हो उसे आप समझ पाए होंगे और जरूरी बातों को अपनी कौपी में नोट भी किया होगा आपको एपिसोड के शुरुआत में भी बोला गया था कि आप अपने सवालों को भी नोट कीजिएगा आप इन सभी सवालों को उन्नयन आप पर पोस्ट करके अपना जवाब पा सकते हैं और यदि आपके पास मोबाइल या इंटरनेट नहीं है तो आप स्क्रीन पर दिये गए नंबर पर भी अपना सवाल पूच सकते हैं नंबर नोट कीजिए पहला नंबर है 970 951 9929 और दूसरा नंबर है 9025 59 24 75 आप हमें इमेल भी कर सकते हैं इमेल आईडी नोट कर लीजिए विहारउननायन at gmail.com B-I-H-A-R U-N-N-A-Y-A-N at the rate gmail.com biharउननायन at gmail.com तो बच्चों मिलते हैं अगले एपिसोड में जिसमें हम कुछ और रोचक पाठ को पढ़ेंगे जो की कक्षा नौ और कक्षा दस्वी के होंगे और आज की तरह हम कुछ कहानिया भी देखेंगे, कुछ प्रेरक कहानिया मेरा दूर दर्शन मेरा विद्याले के आज के एपिसोड में इतना है घर पर रहें, सुरक्षित रहें और पढ़ते रहें बाई बाई बच्चों